आज पर्यावरण दिवस है। आज हम आपको दिखा रहे हैं एक इको फ्रेंडली स्टोरी। ये तो हम आपके लिए बहुत सी स्टोरी लेकर आते रहते हैं जो व्यवसाय से संबंधित होती हैं, लेकिन आज हम आपको जो स्टोरी दिखाने वाले हैं वो बहुत ख़ास है। कागज़ से निर्मित थैले या बैग यानी कि पेपर बैग ऐसा उदाहरण है जो कि इको फ्रेंडली तो है ही है, साथ में स्टाइलिश भी दिखते हैं। आज हम जिस जगह खड़े हैं ये अग्नि प्रिंटर्स है। ये अग्नि प्रिंटर्स नाम की फर्म है और इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे पेपर बैग बनाने का व्यवसाय होता है। तो चलिए देखते हैं, मुआयना करते हैं मश, आ, कुछ मशीनों का, किस तरह की मशीनें इसमें इस्तेमाल होती हैं, किस तरह से इसका का, कारोबार शुरू होता है, कितनी जगह चाहिए होती है और कितने लोगों को इसको रोजगार मिलता है। पेपर बैग बनाने की जो प्रक्रिया है वो शुरू होती है पेपर बैग में इस्तेमाल किए जाने वाले रॉ मटेरियल से। रॉ मटेरियल किसी भी तरह का हो सकता है। बेसिकली पेपर बैग बनाने के लिए ज़्यादातर ब्राउन क्राफ्ट पेपर यूज़ होता है। आजकल मार्केट में तरह तरह के जो डिज़ाइनर क्राफ्ट पेपर हैं वो भी यूज़ हो रहे हैं। आप देख सकते हैं कि ये कटिंग मशीन है। इसका पहला स्टेप यही होता है कि किसी भी साइज़ के जो पेपर है उनको इस मशीन के नीचे रखा जाता है और यहाँ प्रॉपर साइज फिक्स करके उसको कट किया जाता है ताकि उसी शेप का वो पेपर बैग उसी साइज का निकल सके। तो इसके बाद ये जो पेपर का जो पेपर है, ये कटा हुआ पेपर इस मशीन में डाला जा, जाता है और यहाँ पर ये प्रिंट होता है। पेपर बैग की कटिंग होने के बाद, प्रिंटिंग होने के बाद जो नेक्स्ट स्टेप आता है वो आता है मोल्डिंग का। मोल्डिंग ज़्यादातर लोग मैनुअली करते हैं, कहीं कहीं पर इसकी मशीनें भी होती है, लेकिन जब आप छोटे स्केल से ये व्यवसाय शुरू करते हैं तो वहाँ पे ज़्यादातर चीज़ें कटिंग और प्रिंटिंग के अलावा ये मैनुअली इस्तेमाल की जाती है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये जो है यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं,
फोल्डिंग कर रहे हैं।
किस तरह से मोल्डिंग होती है इसकी,
फोल्ड मैनुअली होती है, हाथ से ही।
मैनुअली कर रहे हैं।
जी जी हैंडल भी हाथ से लगाते हैं, आईलिड लगाकर, आईलिड लगाए फिर ये हैंडल लग जाते हैं, फिनिश कंप्लीट।
कि जो पेपर बैग है ये मोल्डिंग के बाद में इस तरह से ये बन के आता है, आप देख सकते हैं। और ये ब्राउन पेपर का बैग है और इसमें यहाँ पे जो है वो हैंडल्स लगे हुए हैं और इसके हैंडल्स लगाने के लिए इन्होंने एलेट्स का इस्तेमाल किया है, वो भी प्रॉपरली पूरी तरीके से मैनुअल है।
तो ये एक ऐसा व्यवसाय है जो बहुत ही कम लागत में शुरू हो जाता है। तकरीबन इसकी लागत जो है वो पचास हज़ार आती है। एक बहुत ही छोटे से डेढ़ सौ से दो सौ गज एरिया में इसका काम को शुरू किया जा सकता है। अगर बहुत छोटे प्रोसेस पे शुरू करना चाहें तो इसे दो से तीन लोग शुरू कर सकते हैं। पेपर बैग की डिमांड भी मार्केट में ज़्यादा अब बढ़ गई है, क्योंकि पॉलीथीन जो है प्रदूषण कारक है, तो कई स्टेट ने इसको बंद भी कर रखा है, बैन भी कर रखा है पॉलीथीन को पूरी तरह से। तो जाहिर सी बात है कि जब पॉलीथीन को बैन किया है तो उसका स्थान पेपर बैग ने ले लिया है।
नीलेंद्र अग्निहोत्री, मेरा प्रिंटिंग और कैरी बैग बनाने का काम। पाँच साल हो गए मुझे व्यवसाय करते हुए कैरी बैग। ये मिनिमम स्टार्ट करने के लिए पचास हज़ार रुपये की आवश्यकता है। छोटी क्वांटिटी में बैग जो हमारी रिक्वायरमेंट होती है उसको बनाने के लिए हम मैनुअली बैग बना सकते हैं, बहुत ऐसा प्रिंटिंग मशीनों की ज़रूरत नहीं होती है। मार्केट में जितने भी रिटेलर्स हैं, आपके ग्रोसरी शॉप्स हैं, सभी पर हमारे बैग की ज़रूरत होती है। जहाँ जहाँ प्लास्टिक का बैग ज़रूरत है वहाँ उसको पेपर बैग से रिप्लेस किया जा सकता है। हम पेपर के साइज़ को लेकर के किस तरीके किस साइज़ का पेपर बैग बनना है उसके साइज़ से हम पेपर की रिक्वायरमेंट लेते हैं, पेपर परचेज करते हैं और उसकी एक डिज़ाइन होती है किस तरीके से बैग बनाना है और उसको हम मैनुअल फोल्डिंग के साथ बैग बना सकते हैं। मेरे यहाँ पर दस लोगों को रोज़गार मिला हुआ है, दस लोग काम कर रहे हैं इस यूनिट में। ये एम एस एम ई से हमको मदद मिलती है, बैंक हमको मदद देती है क्योंकि इन्वायरमेंट फ्रेंडली काम है।
हमारी इस स्टोरी में आपने देखा कि हमने आपको एक ऐसा व्यवसाय दिखाया जो छोटी से छोटी, कम से कम लागत में शुरू भी होता है और इसके साथ ही ये इको फ्रेंडली व्यवसाय भी है।
OkCredit, भरोसा व्यापार का।